मुबई नियू दिल्ली दुरत्व एक्स्प्रेस में जो की वीक में दो दिन चलती है मुबई से नियू दिल्ली के पीच में मंडे को और फ्राइडे को मैं स्ट्रेन की टाइमिंग की बात करूँ यह जो ट्रेन है ना रात एक 11 बजे मुबई से निकलती है और आपको अगले दिन साम चार बजे के लगभग न्यू दिल्ली पहुचाती है सो तो लगभग हम लोग की इस ट्रेन से तेरो सा पचासी किलिमिटर का रिस्टेन्स कवर करने वाले हैं तीन होर्ट के साथ लगभग सतर घंटा में अजी तो अब हम लोग आ चुका है प्रेटफॉर नंबर वन पे और अपनी ट्रेन मुंबई दुरंतो लगी हुई है लेकिन आज हम लोग की जर्नी है ना होने वाली है जेनरल क्लास में जी हां मुंबई न्यू दिल्ली दुरंतो को फाली फिलाल है मतलब 20 जनबरी को एक से जनरल क्लास का कोच दिया गया है तो हम लोग की आज जर्नी है ना मुंबई से लेके न्यू दिली तक जनरल क्लास में होने वाला है कोच है डी एल वन और सीट है उनईस नंबर यह रहा दुरंतो ट्रेन का जनरल क्लास में तब सेकेंड शीटिंग चलिए चलते हैं अंदर प्रेन का चलिए आपको जनरल क्लास का टूर करवाता हूं वैसे अगर मैं सीटिंग के बात करूं तो टोटल जो है ना इस जनरल क्लास में सिर्फ 30 सीट है हरस का विंडो साइड मिल गया 30 नंबर मेरा मतलब 20 नंबर मेरा 19 नंबर और यह देखें यह है लास्ट सीट 30 नंबर मतलब टोटल जो है ना इस कोच में आपको 30 बर्थ देखने को मिलेगा तो अभी टाइम हो रहा है दस बच के 55 मिनिट और पांच मिन का समय भी बांकि अपनी ट्रेन निकलने में और देखें अभी टीटी सर आया है सबका टिकट चेक कर रहे हैं तो क्या सीन है ना कि मतलब ज अगर आप सगेर सिटिंग में जर्नी करते हैं तो सबसे पहले तुम लगेज का विस्यस तौर पे आपको ध्यान लगना परेगा और अपनी जो पोच है ना जस्ट लोको मोटीव के पीछे लगी हुई है तो वैसे इस ट्रेन का तीनी ऑल्ट है जहां भी ट्रेन उकेगी वह अगल वगल में इस टॉल आपको देखने को नहीं मिलेगा तो खाने पीने कर समान जो है आप मुंबज से ही लेके चले अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि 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 उदर से देखे साइदार पिये फुदर से आ रहा है कि अगर कि लोको पाइलेट है उतरे हुए कि है अगर कि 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 लिए जाल गया कुछ बोला है देख के चलना इदा तो सही है क्या है पता है क्या है भाल श्रोड़ से बनाँ में नहीं हो जिएांगी को ल्गक्टिया लेखा कोस्ट काना है नह अङके और शुट्टियां चुट्टिया जिए लेगा भी में लेगांगी अनलो चुटियां लेत्टियां चार्टियां नह नह दोल ढ़ाई है अज़ झाल आज़ार नहीं तरह की जबती सब्सक्राट करें, जबते हैं जबती हैं को पीछ में कहले कंपल सिर्द पिंटिया तयाद किसा एगता शीख दो रेंचुनीग हो भीश्ट रूंश देगा, जबते हैं कि एग जट रिविपस तरह रें देंगां मैं, जबते हैं हमें लगा अपने ट्रेन से जानवर टत्राई होगी लेकिन यहां बता रहे हैं लोको पाइलेट सर कि दो आदमी था उसका जैकेट मिला है और उनका बैग है वहां रखा वज़ेशे चलिए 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 आदमी दो चला गए कि बोडी का एक पार्ट लटका हुआ है मेरे गोच के जस्ट नीचे तभी लोको पाइलेट बोल रहे हैं कि उसको निकालना परेगा कि आगे बैग भी लटका हुआ हूँ बैग भी है वो तो हम दिखाती है दो लोग थे बोल रहे हैं अतलब धुन्द बहुत है और आपको पता है कि यह प्रिमियम ट्रेन है बहुत रफतार से चल लेती ट्रेन लगबक 110 का स्पीड था सूरत से जस्ट पीछे अभी हम लोग ह कि आगे है ऄम कर्याँ सक्रम वह को, कि यह घड है ऑज़ है कि अदो दोलौ एढ़ा है निगाया घास एडिãy accordance लाए कि अज़ बाता को ने ले ला होगान है यह ता बिले लेला और समय करते हैं अ कि अरा जाक ट्विल थिप्स निए बाता मिसं हुआँ के अ Nowadays ले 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 फैरीS कि चलिए है कि अच्छानक से पहले मुझे लिए जानवा टक्राई है इनको भी लगा कि जानवा से टक्राया होगा लेकिन जब भी जब उतर के बाहर गया देखें हैं तो बता रहे हैं लोकोपालेट सरकी दो आदमी था और दोनों वो रेल्वे की ही स्टाप थे ट्रैक मैं तो जैकेट मिला है बैग मिला है बोडी का कुछ पार्ट मिला है अपने जस्ट कोच जनरल कोच जो है ना उसके निचे और कुछ पार्ट उदर है वही सारे पार्ट को अभी इकठा किया जा रहा है और तो अब यहां से निकली है और सुर्वत रेल्वे स्टेशन से हम लगवग 15-20 किलोमेटर पीछे हैं अभी जो हम लोग की ट्रेन रुकी है मरोली रेल्वे स्टेशन पर यहां पर ट्रैक मैं के बॉडी का जो भी पार्ट है उसे दिया जाएगा इस बज़र से यहां ट्रेन को र यहां लोगा गया है तो अब देखिए दो लेके आये हैं वो बोड़ा है और उसमें बॉडी पार्ट रखा जा रहा है अब ट्रैक मैं का बेग भी मिलाता है हमने आपको दिखा जाता है यह उदे ले जा रहा है बॉडी पार्ट को आपक्ष यहाँ, आपक्षट को देखिए लॉडी अथा जाने थाँ से यहां लाँ, कि अवड़शा रधे लिग KEए मिलाँ में पार्ट को मैं को को दॉडी पार्ट आप लिए.. प्रोजब फुर्डब झाल कि अजय कर दो आज़ कर दो आज़ कर दो आज़ कर दो आज़ चानला की तो आज़ आज़ सकते हैं शुबारा शुबह के पांच बच के तस मिनिट आते खरें किस तरह लेटा हुआ है मिन निहीं आ रहा है है कि तरह कि पैसेंजर सब लेटे हो एंप उपर है इधार रहा है देख रहा है कुछ पैसेंजर जगे में उसके बाद नहीं तो जिनको जहां सीट मिला वहां पर अपना लेड गाया है सुबह के बद रहे हैं आट बज के पंदरह मिहन तो कुछ दिर पहले हम लोग अभी क्रॉस किये थे रतलाम जंक्शन वहां पर अपनी ट्रीन का पांच मिनिट का हॉल्ट था अब उससे स्टेशन के उत्रे भी आप लोग के लिए वीडियो भी बनाये लेकिन हुआ क्या यह उस वीडियो में audio ही गायब हो गया था आकटलाम जंशन के बारे में बात करें तो रध लाम का स्टेशन कोड़ है और रध लाम आता है मद्ध परदेश में और वहां फैंडी ट्रेइन का पॉंहरी पॉंहां चार्लिस मिनट भी चल रही है रतलाम मदपर्देश में आता है और यह जो रतलाम रेलवे स्टेशन है यह वेस्टन रेलवे का एवन के टोड़ी का रेलवे स्टेशन है रतलाम के साथ प्लेटफॉर्म है और अभी फिलाल हो जाना 259 ट्रेश साथ का रुपती है हम लोग की ट्रेशन दिलेट अतलाम इसलिए पहुंची कि सुबह में जो इंसीडेन्ट हुआ था अपने ट्रेशन के साथ देर वजे के लगबग क्या हुआ था आपको थोड़ा बहुत फूटेज हमने आपको दिखाया लेकिन कुछ ऐसा फूटेज था जो कि बहुत ही सेंसेटी फूटेज था उसे हम आपको नहीं दिखा पाए हुआ घटना यह था कि अपने ट्रेशन सूरत से 50-60 किलिमेटर पीछे थी देर वजे का टाइम था हम लोग लूड़ो खेल रहे थे हम और हर्स और हम लोग का इरादा था कि भाई सूरत का स्कीप लेंगे स्टेशन का तो उससे पहले क्या हुआ कि एक अचानक से आवाज आई जन्नाटेदार आवाज आई कराकरा करते आवाज किया तो हमको लगा को अचान सौ मीटर के बाद अपने ट्रेन रुकी जब रुकी तो मुझे रहा कि जानवर टकरा गई है तो इस वज़े से अपने ट्रेन रुकी है फिर जब देखें बाहार निकले तो लोको पाइलेट एसिस्टेंट लोको पाइलेट ट्रेन मैनेजर आई प्रियाग सर तो यह कि इतेंट ब्वकी तेंट लोक ट्रेन मैने में आपने लोको पाइलेट निकलेट पाइलेट आपको इस वज़े हैं के जैसा बदाकर करता आपने तो पात करता हैं पस्ते यह थे अपनी दून विक्या। तो एक दिखाय नहीं दिखाय नहीं दिखाय जागा जाए ड़ूगा, और इधर अपने लोको पायलट सर को साइद वही होगा होगा उस वज़े से ट्रेह ट्रne कार गई और दोनों ट्रेक पे अचानक से ट्रेन आ गई तो उनका जो बेग है ना वो ट्रीन के लोकों पे लटा गिया और उनका बॉड़ी फूरा ट्रीन के अंदर आ गया, मतल नीचे आ गया और उसका बॉड़ी का कुछ पार्ट जो है अपने कोच, मतलब जिस पोच मैं फिलाल हम जनली कर रहे हैं सेकेंड सेटी कोच में उसके नीचे बॉड़ी का कुछ पास लिया तो वही बॉड़ी का पार्ट वो ढूण रहा थे पर बॉड़ी का टूणने के बाद वो सारे पार्ट पर कठा किये और इकठा करने के बाद अगला स्टेशन पे प्रेन का ओफिस्यल हॉल नहीं था वहां पर वोखा गया train को और body के part को दिया गया और साथ ही trackman का जो bag मिला था उने भी दिया गया अब देखिए ये घटना जो घटी तो इसमें गल्ती किसकी है मेरे समझ से गल्ती नहीं trackman की है नहीं loco-pilot की है सब---- शुम कि धुन्ध ही इतना था नज इसना धुन्ध था कि जबन साथ है वो मैं किसी को दिखाई नहीं देगा वैसे , ट्रैक्म לाविव मैं को रेडियम जैकेट दिया जाता है कि धुर से ही दिखाई देता है लेकि दूरीम पास दीन करता है साथ ही उनके पास थौरी भी होता है, लाइट भी होता है, लेकिन धून इतना था कि उन्हें कुछ समझ में ही नहीं आया और यह घट गई वैसे इतनी साइट ट्रेन जर्नी हम कर चुके हैं, लगबग 200 से अधिक ट्रेनों में हमने जर्नी किया है यह पहला इस एंसीडेंट है, यह हम जिस ट्रेन में जर्नी कर रहे हो, उस ट्रेन के साथ इस तरह का एंसीडेंट हुआ हो, वैसे जानबर तो टकराते रहता है, लेकिन पहली बार इस ट्रेन में हम जर्नी कर रहे थे, उसमें मतलब दो रेल्वे के ही करमचारी के साथ घटना बहुत मतलब रात में यह हुआ उसके बाद तो ऐसा हो रहा था ना मुझे वडोधरा रिल्वे स्टेशन कवर करना था वीडियो बेगारा नहीं बनाएं मूडी नहीं था बनाने का सुबह उठे और उठना किया ऐसी तरह बैठ के पुरा जर्नी किये सुपर पांच बैस तक तो लूडो खेल रहा था है हम और और इसी पर डिसकुस्टन चल रहा था कि अब लोको पाल यह फ्रैक मैन का पड़िवार क्या सोच रहा होगा क्या बहुत तरिकी बाते आ रही थे माइड में तो ऐसी घटना घटी लेकिन बहुत सारा फूटेज हमने आपको नहीं दिखाया कुछ फूटेज मस दिखाया है तो पुज़र में हम लोग खोटा रेल्बी स्टेशन पहुचने वाले हैं और महा से हम लोगोंने कल ही ऑनलाइन फूद ओर कर दिया था कि मुझे पता था कि आपको फूटेज में आपको नहीं मिलेगा तो कोटास हमने खाना ओडर किया है तो मैं आपको दिखाता हो कि हमने क्या ओडर किया है तब तक आप कुछ स्टेशन का स्किप देखिए कुछ ट्रेनों का क्रॉसिंग देखिए और हम इधर चाई का अनद उठा रहे हैं और यह जो चाई है ना यह पैंट्री के ही स्टाप लेके आए हैं इस जनरल कास में बेचने के लिए बोल रहे थे कि बाहर के लोगों को इसमें अलाओ है ही निए इस ट्वेन में तो वही मतलब रतलाम एलवे स्टेशन पर चड़े हैं चाई कॉपी लेकर और लोगों को दि कुपए Server कर चाई कुपàn को लेकर वेकर अए év ay भी लेक की बाद़िए backdrop जख लेकर अए भी लेकर बेडना को आर भीकश Gibbs को शष जा क्युप दो मिल्ग कर दो सबया दो प्रह दोगे दो मिल्ग दोत्पनी कर दो से थाँ भीरा, दो स्थमादे भीरा, इड़ है प्रह दो कर दो दिस कि दो कि दोगिए बहुआ है। करने के बाद अब हम लोग पहुंच चुके हैं इस ट्रेन का तीसरा हॉर्ट कोटा जंसन जिसका इस्टेशन कोट है के ओटी यह और यहां पिस ट्रेन का पांच मिट का हॉर्ट है और हम लोग ट्रेन यहां पहुंची है है वीच मिनट तीले उचले मैं आपको इस ट्रेन के कोच कम पोजीशन और फियर के बाहरें बता तो यह चो ट्रेन है ना मुंबाई न्यू दिल्ली दुरंतो एक्सप्रेस इसमें आठ थर्ड एसी का कोच है दो सकेंड एसी एक फर्स्ट एसी और एक जनरल क्लास मतलब रुपया और हाँ प्रिमियम ट्रेन है तो टाइनिमिक फेयर लगता है तो इस बात का आप धियान रखिएगा और हाँ ठीकट प्राइस में ही पूर इंकूड रहता है लेकिन अगर आप सेकेंड सिटिंग में जनरी कीजिएगा तो उसमें खाना आपको नहीं मिलेगा आपक कि छोड़ी होती है तो प्राइक में खाना आचिका है तो कोटा से हम दोगों ने लिया यह कोटा का फेमस कचोड़ी कितने कपड़ा भई 20 का दो 20 का दो पड़ा और सही है यह जोए आए तुम दो छिए आपड़ी है दोया भी किए अज्ण भी आए आपक दोग में आ और अज्वेट किया था यह राजमा दाल है दाल तरक वह फ्रिशनर सलाद का आइटम है शोदा चपाती है गर्मा गरब आई राजमा भी राजभाब ऐसा नहीं है कि टोटे 14 रोटी हमा के ले ठाने वाले हैं और ये साथ में भर से 508 बोनों में रहेंगे वैसे बाइ दोनों चाहिए वो ये जाद करका होता है राजमा शबशी एक नमबर आनेक बात मैं आपको बताता हूँ कि मुझी तूने का परणा को हमने ओनलाइन कौन सेस्ट्मेंट से ओडर गिया है पोटा डिल्वेस्टेशन और कुछ दरी महलूब कहुंचने वाले हैं न्यू दिली डिल्वेस्टेशन उससे पहले मैं आपको कोच के कंडिशन दिखा देता हूं को सामने देख रहे हैं वह सी सी टीवी कैमरा जेनरल कोच में पहली वार हम देख रहे हैं तीन तीन सी सी टीवी कैमरा लगा हुआ है एक इधर पीछे की तरफ और दो इधर यहां लगा हुआ है और एक उस गेट पर लगा हुआ है तो चले मैं आपको वास्रूम का कंडिशन दिखाता हूं तो वास्रूम में जाने से पहले देखे सामने आपको देखने को मिलेगा मीरर और मीरर पे देख सकते हैं गंधी पड़ा हुआ है और यह रहा वाटर सामने में आपको देखने को मिलेगा एक बड़ा शामीर साफ सफा कि मैं बात करूँ तो देखे इधर थोड़ा सा गंदा है लेकिन इदर साफ है आप काम चला सकते हैं नीचे यह रहा वाटर डिस्पेंसर पानी पूरी जर्नी आपको मिलेगी और यह रहा बेशीन यह भी सा तो इसलिए अभी फिला तो सब चीश सही है अगर मैं जर्नी एक्सक्रियंस के बात करो मुंबए जर्नी गुरंदो च्पेस के जर्नी एक्सक्रियंस मिला रहा वास्मा कंडिशन एवरेस था यूज़ करने लाइक था और कुछ का भी कंडिशन सही था क्योंकि इसमें तीसी पैसेंजर जर्नी करते हैं तो कर्णिशन सही होना ही चाहिए वैसे 5-6 ऐसे पैसे पैसेंजर थे जिनके पास टिकट नहीं था उनोंके टीटी से क्योकेट बनवा कर बताब वह भी जर्नी कर रहे थे चलिए आज के वीडियो को यही रखते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में वैसे आप जर्नी एक्स्प्रियंस तो भाई अब क्या ही बताएं मेरा पहला एसा जर्नी है इसमें मतलब मेरे ट्रेंग के साथ जर्नी कर रहे थे इसीडेंट हुआ तो अब यह देखकर बुरा भी मेरे अब क्या ही कर सकते हैं इसने आप अपना क्या लग है अस्ते रहे मुस्कराते रहे तरह इसी तरह मेरे साथ जर्नी करते रहे सी उसू प्रिन्ट की श्पाइंट और हम जियार करते हैं आप से पी